भारत में लगातार कोरोना संक्रमण का कहर बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटों में देश में बानवे हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। इससे पहले कल यानी 13 सितंबर को भी छियानवे हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले दर्ज किए गए थे। वहीं 24 घंटे में 1100 से ज्यादा लोगों की जान चली गई है। वहीं दुनिया भर में भी कोरोना की रफ्तार लगातार बढ़ रही है। अब आपको बताते हैं देश और दुनिया में क्या है कोरोना की स्थिति। दुनिया में सबसे ज्यादा तेजी से कोरोना संक्रमण भारत में ही फैल रहा है। देश में पिछले 24 घंटे में बानवे हजार इकहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इससे पहले 13 सितंबर को भी रिकॉर्ड छियानवे हजार से ज्यादा संक्रमण के मामले दर्ज किए गए थे। पिछले 24 घंटे में 1136 लोगों की जान चली गई है। गौरतलब है कि देश में 2 सितंबर से लगातार हर दिन 1000 से ज्यादा लोगों की मौत हो रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में अब कुल कोरोना संक्रमितों की संख्या अड़तालीस लाख छियालीस हजार हो गई है। इनमें से उन्यासी हजार सात सौ बाईस लोगों की मौत हो चुकी है। एक्टिव केस की संख्या नौ लाख छियासी हजार हो गई और सैंतीस लाख अस्सी हजार लोग ठीक हो चुके हैं। संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या की तुलना में स्वस्थ हुए लोगों की संख्या करीब चार गुना ज्यादा है। देश के प्रभावित राज्यों का हाल। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमितों की संख्या हुई दस लाख साठ हजार तीन सौ आठ। आंध्र प्रदेश में संक्रमितों का आंकड़ा हुआ छप्पन लाख सात हजार एक सौ तेईस। तमिलनाडु में कोरोना से संक्रमित हुए पांच लाख दो हजार सात सौ उनसठ लोग। कर्नाटक में संक्रमितों की संख्या हुई चार लाख उनसठ हजार चार सौ पैंतालीस। उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा हुआ तीन लाख बारह हजार छत्तीस। icmr के मुताबिक 13 सितंबर तक कोरोना वायरस के कुल पाँच करोड़ बहत्तर लाख सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं, जिनमें से 10 लाख सैंपल की टेस्टिंग कल की गई है। वहीं कोरोना वायरस से चौवन प्रतिशत मामले 18 साल से 44 साल की उम्र के लोगों के हैं, लेकिन कोरोना वायरस से होने वाली इक्यावन प्रतिशत मौतें 60 साल और उससे ज्यादा उम्र के लोगों में हुई है। वहीं दुनिया भर में कोरोना के आंकड़ों की अगर बात करें तो संक्रमितों की संख्या हुई अट्ठाईस करोड़ नब्बे लाख दो हजार सात सौ तिरपन। महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या नौ लाख बाईस हजार सात सौ सैंतीस। कोरोना को मात देने वालों का आंकड़ा उन्नीस करोड़ चौवन लाख सात हजार चार सौ तेईस। आपको बता दें कि भारत में 10 राज्य ऐसे हैं जहां कोरोना के कारण 100 से कम मरीजों की मौत हुई है। वहीं 8 राज्य ऐसे भी हैं जहां हर राज्य में संक्रमण के कारण उनतालीस सौ से ज्यादा मरीजों की जान जा चुकी है। सबसे ज्यादा मौतें महाराष्ट्र में हुई है। मौत के मामले में अमेरिका और ब्राजील के बाद भारत का नंबर है। db live ki report.